हलो फ्रेंज आपको एक बार बताओं साटिस्फाक्शन यानि कि सन्तुष्टी हमारे लाइफ में हमारे पास बहुत सारे चीजे हैं फिर भी हम कई बार ये सोचते हैं मेरे पास ये चीज नहीं है मेरे पास वो नहीं है ऐसे सोच कर हम दुखी हो जाते हैं लेकिन क्या आपने कभी सोचा है जिनके पास कुछ भी नहीं हो जिनके पास eyes नहीं हो वो क्या करते होंगे जिनके पास hand नहीं हो वो किसी work को कैसे करते होंगे God ने हमें सब कुछ दिया है अच्छे hands, अच्छे eyes, सब कुछ हमें दिया है लेकिन हम लोग कई बार satisfied नहीं रहते हैं उसे के बारे में मैं आज आपको बताने जा रही हूँ आश्ट्र में प्रांजल नाम की एक छोटी से लड़की थी जो बढ़ने में बहुत ही तेज थी और सारे कामों को बहुत अच्छे तरीके से खुशी से करती थी एक बार प्रांजल की आँखों में पैंसिल से चोट लग जाती है वो चोट कोई साधारन सा चोट नहीं था बहुत ही गंबीर चोट था जिसके वज़े से 6 साल की उमर में उसकी आँखों की रोशनी चरी जाती है उसकी बार उसकी माता पिता एक ब्लाइंट स्कूल में उसको दाकिल करवा देते हैं जहां पर ऐसे बच्चों की पढ़ाई होती है जहां उन्हें दिखाई नहीं देता हो वहाँ पर ब्रेल लिपी में पढ़ाई जाती है उसी स्कूल में प्रांजल ने बहुत अच्छे मार्क्स प्राप्त करके 12 तक पास किया उसके बाद में की पढ़ाई भी बहुत अच्छे मार्क्स के साथ पास किया प्रांजल का एम बहुत ही बढ़ा था वो IAS बनना चाहते थे उसके बाद उन्होंने UPSC की तैयारी शुरू कर दे फर्स्ट अटैंप्ट में उन्होंने 773 रंक लेकर आया जिसकी वज़े से उन्हें कोई गावर्मेंट जॉब तो मिला रेलवे में उन्हें ब्लॉक्री मिल रहा था लेकिन उनकी आँखों में रोशनी नया होने की वज़े से उन्हें तुरंट रिजेक्ट कर दिया गया लेकिन फिर भी प्रांजल हार नहीं मानी वो अपनी लगम के साथ और मेहनेज करके पढ़ाई की और निक्स टाइम उसी एक्जाम को पास किया वो कितनी रैंक से पता है 124 रैंक के साथ उन्होंने पास किया और उन्हें एरना कुलम नामकी जगा पर डिप्टी कलेक्टर के रूप में पोस्ट दे दिया गया था उसके बाद उन्होंने अपने लक्षे को खुशे से पूरा किया वो ये सोच सकती थी कि मेरे पास तो आँखों की रौशनी नहीं है मैं कैसे अपने लक्षे को प्राप्त कर सकती हूँ वो निराश होकर बैठ सकती थी लेकिन फिर भी वो वैसा नहीं कि वो बहुत खुशी के साथ अपने लक्षे को, अपने कामियाबी को हासल किया हमारे पास हमारे लाइफ में God ने हम में सब कुछ दिये हैं एक अच्छा फैमली, रहने के लिए जगर, पहने के लिए कपड़ा, खाने के लिए food, सब कुछ दिये हैं लेकिन जिनके पास नहीं होता है कुछ भी, आप उनके बारे में भी सोच कर देखिए, वो फिर भी satisfied और खुश रखते हैं आपके पास जो है, उसे satisfied होकर आप accept किजिए और खुशी से उसके साथ आप आगे बढ़िए हर बातों में हमेशा satisfied रहिए